कार सड़क दुर्घटना में एक फौजी की मौत व एक घायल। फतेहाबाद सिरसा रोड पर डिंग मोड़ के पास कार के सड़क दुर्घटनाग्रस्त होने पर उसमें सवार गांव मेहुवाला निवासी फौजी नरेश 24 वर्षीय की मौत हो गई, जबकि उसके साथ रिंकू निवासी फतेहाबाद घायल हो गया। मिली जानकारी के अनुसार नरेश व रिंकू कार में सवार होकर सिरसा से फतेहाबाद की ओर जा रहे थे कि उनकी कार का दुर्घटनाग्रस्त हो गई। अज्ञात वाहन से टकराने के चलते इस दुर्घटना में 24 वर्षीय नरेश की मौत हो गई, जबकि रिंकू गंभीर रूप से घायल हो गया, जिसे उपचार के लिए सिरसा के अस्पताल दाखिल करवाया गया। वहीं इस घटना में मृतक के शव को नागरिक अस्पताल सिरसा ले जाया गया, जहां पर उसका पोस्टमार्टम कर शव परिजनों को सौंपा। इस घटना से संबंधित जानकारी देते हुए परिजन राम कुमार ने बताया कि नरेश 2015 में फौज में सेना में भर्ती हुआ और उसकी ड्यूटी जम्मू कश्मीर में थी। वह बारह महार बटालियन का सैनिक था और इस दुर्घटना में वह काल का शिकार हो गया। इस बारे जानकारी देते हुए उसने बताया कि नरेश 20 सितंबर को ही छुट्टी पर आया था और उसके दो साल पहले ही शादी हुई थी, जिससे उसके छः माह का बेटा है। इस दुर्घटना पर गांव में शोक की लहर दौड़ गई। जैसे ही यह समाचार ग्रामीणों को मिला तो यहाँ पर माहौल गमगीन हो गया। मृतक का यहाँ गांव मेहुवाला के शिवपुरी में उसके शव को दफनाया गया। यहाँ पर इस उसकी शव यात्रा में सैकड़ों के तादाद में शव यात्रा में लोग शामिल हुए और उसे श्रद्धांजलि अर्पित की।